बच्चों, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस video में। आज की इस video में हम लोग देखने वाले हैं बच्चों, class 12th का आपका history सब्जेक्ट है, hindi में जिसको आप इतिहास बोलते हैं। तो इस सब्जेक्ट का बच्चों एक इंपॉर्टेंट हम लोग पेपर देखने वाले हैं, चाहे आप इसको प्रैक्टिस पेपर समझ लीजिए, सैम्पल पेपर समझ लीजिए या फिर इम्पॉर्टेंट पेपर समझ सकते हैं बच्चों। जैसे कि आपको पता है कि आपका जो history का term 2 का एग्जाम होने वाला है वो 10 जून को होने वाला है। कब होने वाला है? 10 जून 2022 को होने वाला है। तो उसके लिए हम लोग एक सीरीज चला रहे हैं जिसके अंदर हम लोग आपको सैम्पल पेपर या प्रैक्टिस पेपर समझ लीजिए वो देने का प्रयास करते हैं। जैसे प्रीवियस, अ, जो आपके एग्जाम्स हुए हैं अदर सब्जेक्ट्स के, उसमें भी दिया था। और ये sample paper बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपको आपका जो एग्जाम होने वाला है उसके अंदर, क्योंकि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकता है पूरा का पूरा पेपर ही आपका आ जाए इसी sample paper में से। जैसे कि जियोग्राफी का 99% पेपर हमारे ही द्वारा दिए गए sample paper के क्वेश्चंस आए थे उसके अंदर, जो term 2 का पेपर आया था जियोग्राफी का, फिजिकल वगैरह का, ठीक है। तो उसी तरह से आपको history का भी ये जो पेपर मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ ये बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो इसी सीरीज में हमने 3 video बना दिया है, बोले तो 3 पेपर ऑलरेडी बना दिया है। अगर आपने इन 3 पेपरों को नहीं देखा है तो ये वाला video, ये वाला जो video होने वाला है पेपर नंबर 4 के ऊपर होने वाला है। इस video को पहले कंप्लीट देख लीजिए, then इन 3 वीडियोस को भी जरूर देख लीजिएगा। इन 3 वीडियोस को देखने के लिए आप, अ, इस video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलेंगे तो वहां पर भी वो वीडियोस देखने को मिल जाएगी। हमारा प्लेलिस्ट वाला सेक्शन होता है, चैनल पे आप जाएंगे तो वहां पर देखने को मिल जाएगा। अ, history के लिए अलग से प्लेलिस्ट बना दी है। और video वाला एक सेक्शन होता है, हर चैनल पे एक video वाला सेक्शन होता है जहाँ पे चैनल की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। वहां पर आपको ये, अ, अदर जो 3 मैंने पेपर बना रखे हैं वो सारे देखने को मिल जाएंगे, तो उनको भी जरूर देखिएगा इस video को पूरा देखने के बाद। तो चलिए video को शुरू करते हैं बच्चों। देखिए hindi में इसको इतिहास बोलते हैं इस विषय को, और इंग्लिश में अगर सब्जेक्ट की बात करें तो history बोलते हैं। इसका सब्जेक्ट कोड, कोड रहता है हमारा जीरो सत्ताईस, ठीक है। और ये जो आपका पेपर आएगा, ये पेपर आएगा 2 घंटे का। history का जो पेपर होगा आपका 2 घंटे का पेपर होगा और मैक्सिमम मार्क्स 40 है, यानी कि 40 मार्क्स का आपका पेपर आएगा, ये ध्यान रखिएगा। बिल्कुल शॉर्ट में बता देता हूँ बोर्ड का पेपर कैसा आएगा। तो इस तरह से एक सीरीज लिखी हुई रहेगी, आपका सेट लिखा हुआ रहेगा बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो आपका बोर्ड का पेपर आता है वो 4 सेट्स के अंदर आता है, 4 सेट में आपका क्वेश्चन पेपर आता है। और ऑलरेडी हमने 3 सेट करवा दिए हैं। ये वाला जो video बना रहा हूँ ये सेट नंबर 4 के ऊपर बना रहा हूँ, ठीक है। चौथा सेट इस video में आज कंप्लीट हो जाएगा। एक यूनिक क्वेश्चन पेपर का कोड रहता है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, और कुछ बेसिक बातें हैं उनको आप यहाँ पर देख लीजिए। नीचे चलते हैं सामान्य निर्देश की ओर, बिल्कुल शॉर्ट में सामान्य निर्देश कवर करवा देता हूं मैं आपका।
यही बताया गया इस सामान्य निर्देश के अंदर कि जो आपका पेपर होगा, history का पेपर, ये चार सेक्शंस के अंदर बटा हुआ होगा। अर्थात सेक्शन ए होगा आपका, सेक्शन बी होगा, सेक्शन सी होगा और सेक्शन डी होगा। ये चार सेक्शंस के अंदर आपका history का पेपर बटा हुआ है, यानी चार सेक्शन में आपका पेपर आएगा। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं। नीचे चलते हैं तो नीचे देखिए क्या क्या बताया गया है कि सेक्शन ए के अंदर आपको तीन नंबर वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, इनका आंसर आपको 80 शब्दों में देना है, तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चंस का। सेक्शन बी जो रहेगा आपका, उसके अंदर आपको छह छह नंबर वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, इनका आंसर डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में देना है आपको, 150 टू 200 वर्ड्स के अंदर देना है। उसके बाद आगे चले तो सेक्शन सी जो रहेगा आपका, उसके अंदर आपका सोर्स बेस्ड क्वेश्चन कह लीजिए, स्रोत आधारित प्रश्न जो होता है ना, केस आधारित प्रश्न, ये पूछा जाएगा। और चार चार नंबर वाले रहेंगे, दो क्वेश्चन होगा, आठवां और नौवां, ये दोनों क्वेश्चन हमारा केस बेस्ड कह लीजिए, स्रोत आधारित प्रश्न रहेगा, चार चार नंबर के दोनों क्वेश्चन होंगे। उसके बाद सेक्शन डी में आपका मैप वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन नंबर दसवां, दो नंबर का मैप आता है बच्चों, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नीचे चले तो कुछ और बेसिक बातें हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से लिखी हुई है, इनको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं आप इजीली। नीचे चलते हैं, यही चीज हमारा इंग्लिश में जनरल इंस्ट्रक्शंस कहलाता है और उसको अगर आप पढ़ना चाहते हैं इंग्लिश मीडियम में, सेम चीज मैंने आपको बताई है, तो आप पढ़ सकते हैं बच्चों, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख भी सकते हैं, इस तरह से आपका इंग्लिश मीडियम में, ठीक है। आगे चलते हैं तो अब हमारा जो बेसिक बातें था जो आपकी, जो कि आपको पता होना चाहिए अपने history पेपर के बारे में, वो मैंने आपको बता दिया। जो आपका term 2 का पेपर आएगा उस विषय पे, यानी कि जो term 2 का पेपर आने वाला है उसके लिए आपको इतनी चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब अपने जो हमारा पेपर है उसकी ओर बढ़। हम लोग आ गए हैं बच्चों सेक्शन ए के अंदर, जिसको hindi में आप खंड क भी बोलते हैं। इसके अंदर हमसे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो है ये पूछे जाएंगे बच्चों। तो सेक्शन ए का पहला क्वेश्चन देखिए, सेक्शन ए में मैंने आपको बताया था कितने नंबर वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तीन नंबर वाले क्वेश्चन, यानी कि थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और 80 शब्दों में कम से कम आपको आंसर देना है। तो सेक्शन ए का पहला क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि सूर्यास्त विधि क्या थी और जमींदार राजस्व के भुगतान में क्यों चूक जाते थे। तो सूर्यास्त विधि, विधि क्या थी, आ, जो मैंने पेपर बनाए थे प्रीवियसली history के, उसमें से एक पेपर में मैंने एक क्वेश्चन पूछा था और काफी सारे बच्चों ने अच्छा आंसर दिया उसका, मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। इसी तरह से आंसर देते रहिए, अपना प्यार बरसाते रहिए। खैर चलिए टॉपिक पे आते हैं। तो सूर्यास्त विधि क्या है बच्चों? सूर्यास्त विधि मतलब एक डेट होता था, जैसे कि भाई ये फिक्स डेट है, आज हो गया आपका पांच जून, ठीक है, मैं आपसे आठ जून तक, आठ जून दो हजार बाईस तक का टाइम दे रहा हूँ और इस टाइम तक मेरे को टैक्स दे देना। ये आठ जून की सूर्यास्त, यानी कि आठ जून का जो सूरज है ना, वो जब तक अस्त ना हो जाए, मतलब सूरज डूब जाए उससे पहले, सनसेट से पहले आपको अपना टैक्स जमा करवा देना है, ठीक है। तो ये सूर्यास्त विधि होती थी बच्चों, ठीक है। इसी तरह से उस टाइम पे एक डेट दे दिया जाता था कि इस डेट की सूरज जब तक छिप जाता है, मतलब सूर्य, सूर्य अस्त हो जाता है, उससे पहले आपको अपना टैक्स जमा करा देना है, इसी को सूर्यास्त विधि कहा जाता था। तो यही चीज यहाँ पर आप लिखा हुआ भी देख सकते हैं कि सूर्यास्त विधि के अनुसार यदि निश्चित तारीख को सूर्य के अस्त होने तक राजस्व का भुगतान नहीं आता था तो जमींदारों को जमींदारी को नीलाम कर दिया जाता था, ठीक है। यानी कि एक फिक्स टाइम दे दिया और सूरज जब तक डूब रहा है, अगर डूबने तक आपने दे दिया तो ठीक है, लेकिन सूरज अगर डूब गया और आपने अपना टैक्स नहीं दिया, अगर आप एक जमींदार है तो आपकी जमींदारी जो है वो नीलाम कर दी जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारा सूर्यास्त विधि। और जमींदार राजस्व के भुगतान में क्यों चूक जाया करते थे, तो देखिए राजस्व मतलब टैक्स, तो जमींदार लोग जो थे ना वो राजस्व की राशि के भुगतान में चूक जाते थे क्योंकि प्रारंभिक मांगे बहुत ज्यादा थी, यानी कि वो टैक्स बहुत ज्यादा मांगते थे वो लोग, अंग्रेज लोग, कि भाई मान लीजिए जमींदार लोग जा रहे हैं किसी से टैक्स कलेक्ट करने और बेचारे का सौ रुपये का तो उसका अनाजे होगा है, जमींदार लोग कैसे भी करके एक सौ बीस रुपया उससे ले लिए, एक सौ बीस रुपया कह रहा हूँ, साठ सत्तर रुपया मान लीजिए उससे वसूल लिया किसी किसान से, किसी आ, इस तरह से फार्मर से। उसके बाद वो लोग आए, अंग्रेज लोग बोले कितना वसूल, साठ सत्तर रुपया, अरे हमको अस्सी रुपया चाहिए, लाओ अस्सी रुपया दो। और वो बोलता है भाई कहाँ से दूं अस्सी रुपया, इतना तो हमने कलेक्ट नहीं किया जितना आप हमसे मांग रहे हो। तो एक तो ये कारण था। दूसरा है जमींदारों की शक्ति केवल राजस्व इकट्ठा करने व उसके प्रबंध तक ही सीमित थी, यानी कि जो जमींदार लोग हुआ करते थे उनके पास जो पावर थी ना उस टाइम पे वो इतनी थी कि खाली वो लोग टैक्स वगैरह कलेक्ट कर सकते थे, ठीक है। लेकिन इन्हीं सब चीजों के कारण आप कह सकते हैं कि वो राजस्व की राशि भुगतान में चूक जाया करते थे क्योंकि उनको और पावर्स नहीं थी। अगला है फसल अच्छी हो या खराब हो, राजस्व का ठीक समय पर भुगतान जरूरी था। यानी कि आप फसल उगा रहे हैं और आपका उगा नहीं उगा, आग लग गया, बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, अंग्रेज लोगों को कोई मतलब नहीं है। वो जमींदार को बोलेगा भैया जमींदार हमको लाओ टैक्स, और जमींदार लोग किसानों के पास गए, किसान लोग माई बाप बोलेंगे माई बाप हमारे पास तो टैक्से नहीं है, हमारा तो देखिए फसल खराब हो गया। अब इसमें जो मीडिएटर का रोल निभाता था, मैं आपको ऐसे समझाने का प्रयास करता हूँ। ये है हमारा किसान लोग, ये है अंग्रेज लोग, और बीच में ये हमारा जमींदार आ गया, ठीक है। तो जमींदार बोले, जमींदार गया किसान के पास, भाई टैक्स दो, इसका फसल खराब हो गया। तो कि, किसान जो है हाथ जोड़ के खड़ा हो गया इसके पास कि भाई मेरे पास नहीं है। तो जमींदार आकर के क्या बोलता था अंग्रेज को, भाई अंग्रेज जी नहीं है इसके पास, ठीक है, नहीं दे पाया, टैक्स नहीं हो पाया। लेकिन अंग्रेज लोग क्या बोलते थे कि भाई फसल हो ना हो हमें टैक्स चाहिए तो चाहिए, तो इसीलिए ये लोग अपना टैक्स नहीं पे कर पाते थे। अगला है जोतदार भी किसानों को समय पर राजस्व जमा नहीं करने के लिए उकसाते थे। देखिए एक जोतदार हुआ करते थे, एक जमींदार हुआ करते थे, दोनों के बारे में अभी पढ़ेंगे, ठीक है। तो जोतदार लोग जो होते थे ना वो गांव में रहा करते थे और वो किसानों को उकसाया करते थे कि भाई टैक्स मत दे यार, मैं हूं ना तेरे साथ। ऐसा होता है ना, आपके दोस्त बोलते हैं अरे क्या पढ़ रहा है यार, मैं हूं ना तेरे साथ, पीछे में बैठा हूँ, टेंशन ना ले, वैसे ही चीज होता था, ठीक है। इसीलिए ये, ये लोग टैक्स नहीं दे पाते थे। फिर ये लोग इसके भड़कावे में आ जाते थे किसान लोग, ये जोतदारों लोगों के, और फिर ये जमींदार लोगों को टैक्स नहीं देते थे। अब जमींदार लोगों को टैक्स नहीं देंगे तो वो अंग्रेजों को टैक्स देंगे कहाँ से, तो एक ये भी समस्या थी। इसी कारणों से जो जमींदार लोग थे वो राजस्व के भुगतान में चूक जाया करते थे, यानी कि टैक्स नहीं दे पाया करते थे।
आई होप कि आपको समझ में आया होगा। सेम क्वेश्चन अगर इंग्लिश मीडियम में आएगा तो इस तरह से आएगा कि what was the sunset method and why did the zamindar fail to pay the revenue. ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा और इंग्लिश में आपको जो आंसर लिखते चलना है अपना, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, ये video hindi मीडियम वाला बच्चा भी देख सकता है, प्लस में इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा भी देख सकता है। hindi में मैं आपको समझा दूंगा और इंग्लिश में जो उसका ट्रांसलेशन रहेगा वो मैं दिखा दूंगा आपको। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है आपका और जो आंसर आपको लिखना है वो कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे अपना आंसर देख लीजिए किस तरह से आंसर आपको लिखना है इस क्वेश्चन के अंदर। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है हमारा कि दूसरा क्वेश्चन कि असहयोग आंदोलन क्या था, विभिन्न सामाजिक वर्गों ने आंदोलन में किन विभिन्न तरीकों से भाग लिया। ठीक है, तो देखिए असहयोग आंदोलन का सिंपल सा मतलब ये समझिए कि सहयोग ना करना। ठीक है, अब बाकी आंसर यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं। देखिए गांधी जी ने 1920 में असहयोग आंदोलन की शुरुआत की और रोलेट एक्ट सत्याग्रह की आ, आ, सत्याग्रह की में सफलता, जलियांवाला बाग घटना हो गई, रोलेट एक्ट सफल रहा, मतलब रोलेट एक्ट सफल रहा इन द मीन्स कि ये थोड़ा मैं गलत बोल गया। रोलेट एक्ट क्या था ना बच्चों, ये कानून था जो कि अंग्रेजों द्वारा लाया गया था और उसको देखते हुए जलियांवाला बाग का जो घटना हो गया और अंग्रेजों की वादा खिलाफी ने गांधी जी को असहयोग आंदोलन को लिए प्रेरित किया। यानी कि अंग्रेज लोगों के इतने क्रूर व्यवहार, ऐसे कानूनों और जो वादा करके मुकर जाते थे ना, तो यही सारी चीजें इंस्पिरेशन बनी गांधी जी के लिए कि वो असहयोग आंदोलन को शुरू करे। ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हो गया था। असहयोग आंदोलन के साथ ही खिलाफत आंदोलन के समर्थन आ, समर्थन देकर हिंदू मुस्लिम एकता पर भी बल दिया गया था। यानी कि असहयोग आंदोलन के साथ साथ गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन जो उस टाइम पे चल रहा था उसको भी मिला दिया। ठीक है, असहयोग आंदोलन वही कि आप छात्र लोग बढ़ चढ़ करके इसमें हिस्सा लीजिए, स्कूल नहीं जाइए, कॉलेज नहीं जाइए, वकील लोग छोड़ दीजिए, अदालत मत जाइए, अंग्रेजों का कोई भी चीज यूज मत कीजिए, असहयोग कर दीजिए बिल्कुल। तो वही सारी चीजें है। तो ये बेसिक बातें यहाँ पर बता रहा है। और असहयोग आंदोलन में देखिए क्या हुआ था, छात्रों, शिक्षकों, वकीलों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, सरकारी संस्थाओं पर परित्याग किया गया। ठीक है, संस्था, सरकारी जो संस्थाएं थे उनका परित्याग किया गया, मतलब कि ये लोग ना वहां जाना ही बंद कर दिए, बोले कि भाई हम अंग्रेज द्वारा बनाई गई कोई भी चीज का इस्तेमाल ही नहीं करेंगे। अगला है, इस प्रतिरोध में ग्रामीण जनता भी शामिल थी, किसानों ने अंग्रेज को कर चुकाना बंद कर दिया, यानी कि गांव के लोग भी क्या हुए, बोले अरे कोई तो आया है गांधी जी जो हमें कोई अच्छा चीज बता रहा है, चलो भाई हम किसान हैं, हम आपको टैक्स नहीं देंगे अंग्रेज लोगों को, जाओ खत्म। ठीक है, अगला, मजदूरों द्वारा कारखानों में हड़ताल किया गया, वनवासियों द्वारा वन कानूनों का उल्लंघन किया गया। ठीक है, तो सबने बढ़ चढ़ करके इसमें हिस्सा लिया। ठीक है, तो इस तरह से ये क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है और इस तरह से क्वेश्चन आपका पूछेगा बच्चों। तो आई होप कि ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तीन नंबर के लिए क्वेश्चन है, सेम यही डिटो क्वेश्चन अगर इंग्लिश मीडियम में आएगा तो कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा।
जो आपको आंसर लिखना है वो कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। ये आप अपना आंसर देख सकते हैं बच्चों, पॉइंट बाय पॉइंट अपना आंसर यहाँ पर देख लीजिए किस तरह से आंसर आपको लिखना है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ठीक है, इस तरह से अपना आंसर आपको लिखना था। आगे चलते हैं, अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, इसी में अथवा में पूछा है बेसिकली कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता तो नीचे वाला क्वेश्चन कर लीजिए, आपको चॉइस दे रहे हैं हम लोग, अथवा दे दिया बीच में। तो ये अथवा जो होता है ना, ये बहुत ज्यादा प्लस पॉइंट होता है स्टूडेंट्स के लिए, खासकर आपके लिए। स्टूडेंट मतलब आप ही लोग यार, आपके लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा। और मैंने जब अपने टाइम पे बोर्ड दिया तो 2019 के अंदर, तो मेरे लिए तो बहुत प्लस पॉइंट रहा था। मेरे पॉलिटिकल में 95 आए थे, ठीक है, history में भी करीबन 80 या 85 80 के आसपास आए थे, ठीक है, तो काफ़ी सही रहा था मेरे लिए ये अथवा जो आता था ना। क्योंकि देखिए अथवा में क्या होता है ना, अथवा में ऐसा होता है कि मान लीजिए एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन, अब क्वेश्चन नंबर वन में ए पार्ट में और यहाँ नीचे दे दिया अथवा, ठीक है, क्या दे दिया अथवा, और फिर उसके बी पार्ट में क्वेश्चन पूछ लिया, ए वाला भी क्वेश्चन है, बी वाला क्वेश्चन है, बीच में दे दिया अथवा। अब क्वेश्चन नंबर वन अटेम्प्ट करने आया, ठीक है, ए वाला आपका क्वेश्चन नंबर वन का ऊपर वाला आपको नहीं आ रहा है, सोच रहे चलो बी अटेम्प्ट कर लेते हैं, बी पूरा अटेम्प्ट कर लेंगे, चलो तीन नंबर मिल गया आपको, समझ रहे हैं। अगर ए आपको नहीं आ रहा होता और यही करना ही होता, अगर पूरा करते भी तो आपको कितना मिलता है, एक या दो नंबर, लेकिन आपको बी पूरा आ रहा था तो तीन नंबर मिल गया। तो इसलिए अथवा जो रहता है ना, समझिए मेरी बातों को, अथवा बहुत फायदेमंद रहता है आपके लिए, यानी कि जो चॉइस होता है ना वो बहुत बहुत फायदेमंद रहता है। चलिए इसके अथवा में क्वेश्चन है कि गांधी जी ने नमक को ही विरोध के प्रस्ताव के रूप में क्यों चुना। तो गांधी जी ने जो नमक के बारे में आपने पढ़ा होगा कि कैसे नमक कानूनों का उल्लंघन किया उन्होंने, और नमक कानून तोड़ने की दिशा में एक अहम योगदान कह सकते निभाया उन्होंने, गांधी जी ने। तो नमक को ही क्यों चुना, क्योंकि देखिए नमक हर घर में यूज होता था उस टाइम पे, चाहे वो गरीब हो अमीर हो, ठीक है, हर घर में, इसीलिए नमक को चुना गांधी जी ने। तो देखिए यहाँ पर गांधी जी के लिए नमक विरोध का एक प्रतीक था, ये हो गया आपका नमक चुनने का एक कारण, ये भी लिख सकते हैं। अगला है ब्रिटिश सरकार द्वारा नमक के उत्पाद और क्रय विक्रय जो था ना, उस पर राज्य का एकाधिकार था कि मतलब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वही कंट्रोल करेगी कैसे बेचा जाएगा, कैसे खरीदा जाएगा, कौन खरीदेगा इसको, ठीक है, और कौन बेचेगा इसको, सब वही ब्रिटिश गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी। प्रत्येक घर में नमक का प्रयोग होता था, परंतु उन्हें घरेलू उपयोग के लिए भी नमक बनाने से रोका जाता था और दुकानों में ऊंचे दामों पर बेचा जाता था। हर एक घर में नमक इस्तेमाल होता था, लेकिन क्या होता था ना, वो बोलते थे कि भाई नमक आप इस्तेमाल करो, मेरे को मतलब नहीं है, आप लेकिन खरीदोगे तो अंग्रेजों द्वारा बनाए गए नियमों के आधार पर खरीदोगे, खुद मत बना लेना भाई, जेल में डाल दूंगा नहीं तो, ठीक है। इस तरह से बातें बताई गई हैं। अगला है नमक के विरुद्ध जनता में काफी असंतोष था। तो इसी तरह से काफी पॉइंट्स है यहाँ पर आप देख सकते हैं, करीबन छह पॉइंट्स के आसपास दिया हुआ है जो कि आप देख ही सकते हैं, और इसमें से कोई भी तीन पॉइंट में आपको आंसर अपना एक्सप्लेन कर देना है तो आपको इजीली तीन नंबर मिल जाएगा बच्चों, ठीक है। आई होप कि इतना आपको समझ में आया होगा। सेम क्वेश्चन अगर इंग्लिश मीडियम में पूछेगा तो इस तरह से पूछेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं why did Gandhi ji choose salt as a symbol of protest. तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन रहा और इंग्लिश में आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं बच्चों, इस तरह से अपना आंसर आपको इंग्लिश मीडियम में लिखना है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन कि अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को कुचलने के लिए क्या कदम उठाए। जो अंग्रेज लोग थे अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हो रहा था तो उसको कुचलने के लिए क्या कदम उठाए उन्होंने, तो मार्शल लॉ लाया उन्होंने। मार्शल लॉ मतलब एक स्थान पे ज्यादा आदमी घिरा, आ, मतलब खड़े नहीं हो सकते किसी एक स्थान पे, अगर खड़े हुए तो गिरफ्तार कर लेंगे आपको और कहाँ डाल देंगे, जेल के अंदर डाल देंगे। अगला, मुकदमे चलाए गए, जो लोग थे वहां पर उन मतलब काफी सारे लोगों पे यूं ही मुकदमे चलाए गए। सैनिक कार्रवाई की गई, जो विद्रोह हो रहा था उसको रोकने के लिए सैनिक कार्रवाई की गई थी, ठीक है। कूटनीति अपनाया गया था, जितनी भी वो लोग कह सकते हैं ना घिनौनी चीजें अपना सकते थे विद्रोह को रोकने के लिए, कुचलने के लिए, तो वो सारी चीजें अपनाई थी। वफादारी करने वाले को इनाम, यानी कि बोला कि भाई तू है, ये मान लीजिए ये रामू है, ठीक है, ये कौन है, ये है रामू, मेरी ड्राइंग बहुत खराब है, मैं बार बार ही बोलता हूँ, ध्यान रखिएगा। ये रामू है, इसको बोला कि तू एक जमींदार है, अगर तू वफादारी करता है, विद्रोह कुचलने में मेरा साथ देता है, तो तेरी जमीन जो है वो तेरे को दे दूंगा, ठीक है, टैक्स माफ कर दूंगा, फलाना ढेकना, मतलब बहुत तरह के लालच दिए और इनाम का प्रावधान रखा। तो इसीलिए ये लोग विद्रोह को काफी हद तक कुचलने में सफल भी रहे थे, ठीक है। इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर आपको hindi मीडियम में लिखना है। सेम क्वेश्चन अगर ये इंग्लिश मीडियम में आता है तो कुछ इस प्रकार से आपको लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, what steps did the British take to crush the revolt of 1857, ठीक है। तो आंसर आपको इस तरह से लिखना है, यहाँ पर आप देख ही सकते हैं बच्चों। आई होप कि इतना आपको समझ में आया होगा। अगर आपको बच्चों video पसंद आ रहा है तो लाइक रुकना नहीं चाहिए यार, video पर लाइक करो दबा करके, मोटिवेशन बढ़ाओ हमारा और वीडियोस को बनाने के लिए। video को लाइक करो, जितना आप लाइक करते हो ना, आपका एक लाइक, लिटरली बता रहा हूँ, एक लाइक हमारे जो मोटिवेशनल लेवल है ना उसको हजार तक भी पहुंचा देता है, हजार गुना बढ़ा देता है मतलब। तो एक लाइक करिएगा तो इससे हमारा ही मोटिवेशन लेवल बढ़ेगा और आपके term 2 के लिए हम लोग और भी history के सैंपल पेपर्स लाएंगे बच्चों, ठीक है। तो लाइक में बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट यार, लाइक कर दो, अप्रिशिएट करो हार्डवर्क को। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन 3 नंबर के लिए कि पांचवी रिपोर्ट क्या थी, व्याख्या कीजिए। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं और उन्हीं में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार ही पूछा गया है, ठीक है। पांचवी रिपोर्ट क्या थी, ये एक टाइप की एक रिपोर्ट थी जो 1813 में ब्रिटिश संसद में पेश की गई थी और ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन के विषय में प्रस्तुत की गई थी कि कैसे वो लोग राजपाट चला रहे हैं, कैसे प्रशासन चल रहा है, क्या अच्छी चीजें कर रहे हैं, क्या बुरी चीजें कर रहे हैं, तो सारी चीजें इसके अंदर लिखी हुई थी फिफ्थ रिपोर्ट के अंदर। उसके बाद है, इसमें कंपनी के प्रशासन तथा क्रियाकलापों का विस्तृत ब्यौरा दिया गया था, यानी कि कंपनी कैसा अपना प्रशासन चलाती है, क्या क्या एक्टिविटी करती है, सारी चीजें इसके अंदर डिटेल में लिखी गई थी। अगला है, 1002 पृष्ठ और 800 से अधिक परिशिष्टों में ये तैयार की गई थी। तो इस तरह से कुछ यहाँ बातें बताई गई हैं। कोई अन्य बिंदु भी आप एनसीईआरटी को आधार बना करके लिख सकते हैं। 3 नंबर में अगर आप इतना भी लिख देते हैं तो इजीली आपको 3 नंबर मिल जाएगा बच्चों। आगे चलते हैं, सेम क्वेश्चन अगर इंग्लिश मीडियम में आएगा तो कुछ इस तरह से पूछेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि what was the fifth report explain करना है आपको, तो आंसर कुछ इस तरह से रहने वाला है आपका इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। अदर रिलेवेंट पॉइंट जो भी आपको लगता है वैलिड पॉइंट वो भी लिख सकते हैं एनसीईआरटी को बेस बनाकर। आगे चलते हैं, अगला अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन बी के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्शन बी, जिसको hindi में खंड ख भी बोलते हैं। लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चंस होते हैं ये पूछे जाएंगे इसके अंदर हमसे। बोले तो सिक्स मार्क्स वाले जो आपके क्वेश्चन होते हैं ना, छह नंबर वाले क्वेश्चन, ये पूछे जाएंगे सेक्शन बी के अंदर हमसे, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए समझने का प्रयास करते हैं इन क्वेश्चंस को। तो सेक्शन बी का पहला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं, पांचवा क्वेश्चन, कि अफवाह तभी फैलती है जब लोग, लोगों के जहन में गहरे दबे डर तथा संदेह की अनुगूंज सुनाई देती है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में इस कथन की पुष्टि कीजिए। देखिए क्वेश्चन को इतना तोड़ मरोड़ के घुमा फिरा के पूछा है कि अफवाह तभी फैलती है जब लोगों के जहन में गहरे दबे डर तथा संदेह की अनुगूंज सुनाई देती है। अठारह सौ सत्तावन का जो हमारा रिवॉल्ट हुआ था, विद्रोह हुआ था, इसके संदर्भ में इस कथन को, ये जो आपको यहाँ पर दे दिया ना, ये वाला कथन, ठीक है, इस कथन के बताना है आपको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में पुष्टि करना है आपको, ध्यान रखिएगा। तो चलिए समझते हैं बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर कैसे आप लिख सकते हैं। तो नीचे चलेंगे तो आपको यहाँ दिखाई देगा आंसर। इस तरह से लिखेंगे कि लोग अफवाहों पर विश्वास करते थे तो इस इससे उनकी मानसिकता का पता चलता था कि उनके दिमाग में इस प्रकार का डर और संदेह था। अगर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय को ध्यान में से अध्ययन करें तो लोगों के मस्तिष्क यानी कि दिमाग में डर के कारणों का पता चलता है, ठीक है। अब क्या क्या चीजें हैं जो हमें यहाँ पर और लिखनी है, ये क्या क्या है, तो यह निम्नलिखित कारण है। जैसे कि पहला, लॉर्ड विलियम बेंटिंक की नीतियां, यानी कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक बेंटिक के समय ब्रिटिश सरकार ने पश्चिमी शिक्षा, पश्चिमी विचारों और पश्चिमी संस्थाओं के द्वारा भारतीय समाज को सुधारने के लिए विशेष नीतियां अपनाई, ठीक है। उसके बाद आगे लिख सकते हैं आप कि अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत और अठारह सौ छप्पन में जो हमारा विधवा विवाह को वैधता प्रदान करना की, यानी कि विधवा लोग भी अपना विवाह कर सकती हैं, ठीक है। तो ये सारे काम किए जा रहे थे अंग्रेजों के द्वारा, लेकिन इसी के लेकर के तर्ज पर हमारा विद्रोह से संबंधित आपको ये लिखना है, ठीक है। अगला है, लॉर्ड डलहौजी ने अधिग्रहण की नीति के अंतर्गत कई रियासतों के शासकों झांसी, सतारा को दत्तक पुत्र लेने की अनुमति नहीं दी, उनको ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। यानी कि झांसी की रानी को ये नहीं बोला भाई कि आपका बेटा या बेटी नहीं है तो आपका साम्राज्य आप किसी और को एडॉप्ट करके चला सकते हो, नहीं, ये हमारे अंडर आ जाएगा। अगर आपकी कोई संतान है तो आपका साम्राज्य आपके साथ रहेगा, आपके पास रहेगा, आप चला सकते हो। लेकिन अगर आपका कोई राजकुमार नहीं है तो भाई वो अपने अंडर आ जाएगा चीजें, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। उसके बाद आगे चले तो अगला है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कि अपने राज्य में मिल गए क्षेत्रों में अंग्रेज अपने ढंग की शासन व्यवस्था चलाते थे, अपना कानून पद्धति वगैरह होता था, ठीक है। अवध का विलय, लॉर्ड डलहौजी ने प्रशासन का आरोप लगाकर अवध का विलय किया। नवाब वाजिद अली शाह जो कि लोगों में लोकप्रिय थे उस टाइम पे, उनको कोलकाता भेज दिया, तो ये भी आप लिख सकते हैं। काफी सारे पॉइंट्स है यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों। तो इस तरह से आंसर लिखना है आपको छह नंबर के क्वेश्चन में। आगे चले, सेम क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में आएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा आपका, ये देख ही सकते हैं इस तरह से, और आंसर जो आपको लिखना है वो इस तरह से लिखते हुए चलना है बच्चों। वीडियो को पॉज करके आप सारा चीज रीड कर सकते हैं इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे। यहाँ पर आंसर इस तरह से आपको लिखते हुए चलना है। The reason for this is as follows, ठीक है। तो रीजन क्या था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं policies of Lord William Bentinck, Bentinck, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं इस तरह से आंसर आपको लिखते हुए चलना है बच्चों। छह नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, शब्दों की सीमा का खास ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ इस चीज का भी ध्यान रखिएगा कि छह नंबर के क्वेश्चन में एक आपका भूमिका बने, एक निष्कर्ष बने बच्चों, तो ये आपके लिए सोने पे सुहागा हो जाएगा। आई बटन में हो सके तो लिंक दे दूंगा, आई बटन में नहीं तो आप एक काम करिएगा, चैनल पे जाइएगा, वीडियोस वाले सेक्शन में थोड़ा स्क्रॉल करिएगा, नीचे आपको वीडियो मिल जाएगा कि भूमिका और निष्कर्ष कैसे लिखते हैं, वो जरूर देख करके जाइएगा भाई, आपको बहुत मदद करेगा वो, ठीक है। history के पेपर में बड़े बड़े क्वेश्चनों में अगर आप भूमिका निष्कर्ष नहीं लिखते हैं तो बहुत कम संभावना है कि आपको पूरे नंबर मिले, ठीक है। अगला क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन छह नंबर के लिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी को राजस्व के भुगतान में जमींदार क्यों चूक जाते थे? तो वही राजस्व की बहुत ऊंची मांग थी, जो भी उगाया जाता था अनाज उसकी कीमत बहुत कम होती थी, ठीक है। असमान राजस्व था, यानी कि टैक्स जो था पूरे देश में अलग अलग तरीके से लगाया गया था, सूर्यास्त विधि, जमींदारों की सीमित शक्तियां थी, ये सारी चीजें मैंने पहले वाले वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो उन वीडियोस को देखिएगा, बहुत हेल्प मिलेगा आपको। छह नंबर में आएगा तो इस तरह से इन्हीं को एक्सप्लेन करके लिख दीजिएगा ना, तो इजीली आपको छह नंबर मिल जाएगा बच्चों। यही क्वेश्चन अगर इंग्लिश मीडियम में पूछेगा इस तरह से पूछेगा, why did the zamindar default in payment of revenue to the East India Company, ठीक है। आंसर आपको कुछ इस तरह से लिखते हुए चलना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन अब हमारा है अथवा में पूछ लिया है यहाँ पर कि अगर यहाँ पर आप देखेंगे अथवा में क्वेश्चन पूछा है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता तो ये नीचे वाला क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं बच्चों। तो देखते हैं इसके अथवा में क्या क्वेश्चन पूछा है। देखिए ये वाला क्वेश्चन पूछा है जो मैं आपसे डिस्कस कर ही रहा था वीडियो के स्टार्टिंग में कि जोतदार कौन थे और उनकी शक्तियां जमींदारों की तुलना में अधिक प्रभावी कैसे थी। अब यहाँ पर आपको पता चलेगा कि जोतदार कौन होता है और जमींदार कौन होता है। जमींदार मोटा मोटा आइडिया होगा आपको कि टैक्स कलेक्ट करने के लिए बिचौलिए का काम करता था, टैक्स कलेक्ट करता था किसानों से और जा करके अंग्रेज लोगों को दे दिया करता था। लेकिन जोतदार कौन हुआ करता था भाई, ठीक है, तो उसकी शक्तियों की तुलना भी करनी है जमींदारों से। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब मैंने अपने टाइम पे बोर्ड दिया था 2019 के टाइम पे तो ये क्वेश्चन आया था मेरे टाइम पे, ठीक है। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स अगर आप उठा के देखते हैं तो वहां पर भी आपको ये क्वेश्चन जरूर मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार, ध्यान रखिएगा। तो चलिए समझते हैं जोतदार कौन होते थे और जो इनकी शक्ति है उसकी तुलना कर लेंगे। यहाँ पर देखिए, ओके, तो लिखा हुआ है कि धनी किसानों का एक ऐसा वर्ग जो उत्तरी बंगाल में काफी शक्तिशाली था, जोतदार जमींदार से अधिक प्रभावशाली थे, उसके निम्नलिखित कारण है। यानी कि ये जो जोतदार लोग हुआ करते थे ना, ये अमीर अमीर किसान लोग जो होते हैं ना, रिच फार्मर्स जिसको इंग्लिश मीडियम में आप कह सकते हैं, ठीक है, उनका एक एक ग्रुप था, ग्रुप था काइंड ऑफ आप कह सकते हैं, और कम्युनिटी जिसको आप कह लीजिए या ग्रुप कह लीजिए, इस तरह से था, कम्युनिटी ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो ये उत्तरी बंगाल में ज़्यादातर आपको देखने को मिलेंगे, शक्तिशाली थे ये। अब जमींदारों से अधिक प्रभावशाली क्यों थे, इनके क्या क्या कारण थे, तो वही समझिए। देखिए, उसके शक्तिशाली होने के निम्नलिखित कारण, जोतदार क्यों शक्तिशाली थे, तो 19वीं शताब्दी के आरंभ तक धनी किसानों के इस वर्ग ने बड़े-बड़े भागों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया था। कुछ जोतदारों के भूभाग तो हजारों एकड़ में फैली थी, यानी कि कुछ जोतदार ऐसे हुआ करते थे जिनके भूमि जो हुआ करते थे ना हजारों एकड़ में फैला हुआ करती थी, ठीक है। अगला है कि स्थानीय व्यापार तथा साहूकार साहूकारी कारोबार पर भी इनका नियंत्रण होता था। स्थानीय लेवल पे जो भी ट्रेडिंग होता था, व्यापार होता था, इन पे इनका डायरेक्ट कंट्रोल होता था। ये जो बोलते थे उस हिसाब से नियम बनता था और टैक्स इनके पास आता था। अगला है, वे अपने क्षेत्र के गरीब काश्तकारों पर व्यापक शक्ति का प्रयोग करते थे, ठीक है। अगला है कि जमींदारों के विपरीत जोतदार शहर में रहने के बजाय गांव में ही रहते थे। अब देखिए, गांव में ही रहते थे, गांव में रहने से क्या होता था ना कि गांव वाले इसके बहुत कंट्रोल में रहते थे और इन पे भरोसा करते थे। यहाँ पर आप देखेंगे तो गरीब गांववासियों के लिए एक बड़े वर्ग पर उनका नियंत्रण जमींदारों की अपेक्षा अधिक होता था, यानी कि गांव वालों पे ना इनका ज्यादा कंट्रोल होता था जमींदारों की तुलना में। जमींदार भाई लोग वहां रहते थे, शहर में रहते थे, टैक्स कलेक्ट करने के लिए गांव में आया करते थे, लेकिन ये लोग जो थे ना जोतदार लोग, ये रहते थे यहीं पे गांव में, इसलिए गांव वासियों पर, खास करके गरीब गांववासी जो होते थे ना, उनके एक बड़े गरीब गांववासी के तबके पर इनका कंट्रोल होता था। जोतदार जमींदारों द्वारा गांव की जमा लगान को बढ़ाने के लिए किए गए प्रयासों का विरोध करते थे, यानी कि जमींदार लोग जो टैक्स ज्यादा बढ़ाने का मांग करते थे या इस तरह से, तो ये लोग इसका विरोध करते थे और किसानों को जोतदार उकसाते थे। जोतदार यही बोलते थे, भाई काहे टैक्स दे रहा है यार, मैं तेरे पीछे खड़ा होना, तू मत दे टैक्स, ठीक है। और इसीलिए क्या होता था, जमींदार लोग को टैक्स नहीं मिलता था, जमींदार लोग जो राजस्व की राशि अंग्रेजों को भुगतान करने में चूक जाते थे। तो यहाँ पर कड़ी से कड़ी जुड़ी हुई है, एक कड़ी दूसरे कड़ी से जुड़ी हुई है, ध्यान रखिएगा। तो आई होप कितना आपको समझ में आया होगा। यही क्वेश्चन अगर आपका इंग्लिश मीडियम में आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से पूछेगा, कौन जोतदार कौन थे और इनके पावर के बारे में आपको तुलना करनी है, कंपेयर करना है, तो इस टाइप से कह सकते हैं, ठीक है। तो आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जोतदार के बारे में दिया हुआ है चीजें, इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं और इस तरह से आंसर आपको लिखते हुए चलना है बच्चों, यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, ठीक है।
नीचे चलते हैं, आगे चलें तो अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा हूँ, यहीं पे थोड़ी सी बातें और रह गई, यहाँ पर आप इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देख लीजिए। आगे अगर हम चले तो अगला क्वेश्चन है हमारा सातवां क्वेश्चन कि अठारह के विद्रोह के प्रमुख कारणों की चर्चा कीजिए। तो देखिए काफी सारी कारणें थी, अगर मैं बताऊं तो कि वाजिद अली शाह को, यहाँ पर आप पहला कारण देखिए उत्तर में कि अवध के नवाब वाजिद अली शाह को अपदस्थ कर कुशासन के आधार पर फरवरी अठारह सौ छप्पन में अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया, जबकि अवध से अधिक अंग्रेजों का समर्थन तथा आज्ञाकारी राज्य कोई भी नहीं था। अवध मतलब पूरा एकदम कह सकते हैं ना समर्पित था अंग्रेजों को, लेकिन फिर भी अंग्रेज लोग उसको अपने अंडर मिला लिए, एक ये कारण था। अगर बहुत सारे कारण हैं, अंग्रेजों की आर्थिक शोषण की नीति विद्रोह का कारण बनी, ठीक है। हिंदुओं और जो मुस्लिमों में कह सकते हैं हिंदू समाज में पहले तो देख लीजिए, व्याप्त कुरीतियों को दूर करने के लिए कानून जो बना रहे थे ना, सती प्रथा खत्म कर दिया, बाल विवाह खत्म कर दिया, तो जो हिंदू लोग थे ना वो लोग बोले कि भाई तू हमारी संस्कृति को छेड़छाड़ कर रहे हो, लो भाई हम करेंगे अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, ठीक है। तो ये काफी सारे कारण है विद्रोह के, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सारे आप लिख सकते हैं इस तरह से। जो गोरे अफसर भारतीय सिपाहियों के साथ दुर्व्यवहार करते थे ये भी आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। और ईसाई धर्म का जो प्रचार हुआ था उस टाइम पे, उस इन सब चीज़ों को भी लिख सकते हैं। तो करीबन सात पॉइंट में आपको आंसर दिया हुआ है यहाँ पर इस क्वेश्चन का, और कोई भी छह पॉइंट अगर आप एक्सप्लेन कर देते हैं तो इजीली आपको छह नंबर मिल जाएगा। आगे चलते हैं, यही क्वेश्चन अगर आपसे इंग्लिश में पूछेगा तो इस तरह से पूछेगा कि discuss the main causes of the revolt of eighteen fifteen seven. तो इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा, जो आपको आंसर लिखते हुए चलना है वो कुछ इस प्रकार से आंसर आपको लिखना है। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं बच्चों, इस तरह से आंसर लिखते हुए चलना है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आप आंसर देख सकते हैं इस तरह से। तो ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों का आंसर था। अगर नीचे चलूँ मैं तो यहाँ पर आपको एक अथवा दे दिया है बच्चों कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इसके अथवा में देखिए क्या क्वेश्चन पूछा है यहाँ पर कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोही क्या चाहते थे और विभिन्न सामाजिक समूहों की दृष्टि में कितना फर्क था। विद्रोही उस टाइम पे जो विद्रोह कर रहे थे ना, वो चाहते क्या थे और अलग-अलग समाज के जो समूह थे उनकी दृष्टि, उनका जो विजन था उसमें क्या अंतर था। तो देखिए विद्रोही भारत से जो ब्रिटिश रूल था उसको उखाड़ फेंकना चाहते थे, ब्रिटिश लोगों को उखाड़ना चाहते थे, बोलते थे अंग्रेज भग जाए यहाँ से, ठीक है। विद्रोही जागीरदार, ताल्लुकदार, किसान, काश्तकार, ये सारे अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहे थे कि भाई उनको पता था कि अगर अंग्रेज लोग रहेंगे तो हमारा अस्तित्व ही मिट जाएगा, किसान उसान। तो ये बोल रहे थे कि तुम भागो, हमारा अस्तित्व हमें बचाना है। वे अपने राज्य, रियासत और जागीरों को पुनः प्राप्त करना चाहते थे। जो अंग्रेज लोग उनसे राज्य छीन लिए थे, लोगों से रियासतें छीन ली गई थी, जागीरें छीन ली गई थी, तो ये सब पुनः चाहते थे विद्रोही। तो इसलिए विद्रोही ये सारी चीजें चाहते थे। और काफी सारे पॉइंट से मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगला है कि भारत की गरिमा संस्कृति की पुनर्स्थापना करना चाहते थे, भारत का जो गरिमा था पुनर् उसको दोबारा से स्थापित करना चाहते थे, ठीक है। भारत को वापस से सोने की चिड़िया बनाना चाहते थे और सैनिक लोग अपना आत्मसम्मान चाहते थे कि भाई हम भी सैनिक हैं, हमारा भी सम्मान करो। इस तरह से काफी सारे पॉइंट्स है यहाँ पर आप देख सकते हैं। सेम क्वेश्चन अगर इंग्लिश मीडियम में आएगा तो इस तरह से आएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा आपका, जो आंसर आपको लिखते चलना है कुछ इस प्रकार से आंसर लिखना है, यहाँ पर आप देखते चलिए, ठीक है। इस तरह से आपको आंसर लिखना है बच्चों, ठीक है, इस तरह से। तो ये था आपका आंसर। आगे चले, अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन सी के अंदर, जिसको hindi में आप खंड ग भी बोलते हैं। इसमें स्रोत आधारित प्रश्न यानी कि सोर्स बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। सेक्शन सी का पहला क्वेश्चन है, आठवां क्वेश्चन स्रोत है। यहाँ पर स्रोत जो दे रखा है वो पृथक निर्वाचिका के बारे में है, समस्या जो थी ना उसके बारे में। तो स्रोत आप पढ़ लीजिए, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर की तरफ चलूंगा। video को पॉज करके अगर आप स्रोत को पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर की तरह चले तरफ चले तो ये जो पहला क्वेश्चन है ये एक नंबर का है, ध्यान रखिएगा। एट पॉइंट टू में भी ये भी क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा हमारा। तो देखिए एक नंबर के लिए क्वेश्चन है कि पृथक निर्वाचिका के खिलाफ गांधी जी का मुख्य तर्क क्या था। तो गांधी जी का मानना था कि अस्पृश्यता के लिए पृथक निर्वाचिका एक प्रावधान से उसकी दासता स्थाप स्थायी रूप ले लेगी, ठीक है। और सारी चीजें आप बोल सकते हैं, मैंने एक आपको मेन चीज बता दिया है, आप जो स्रोत दे रखा है उसको पढ़ करके आंसर दे सकते हैं। अगला है एक नंबर का क्वेश्चन कि पृथक निर्वाचिका के स्थान पर गांधी जी ने क्या सुझाव दिया, ठीक है। तो पृथक निर्वाचिका के स्थान पर गांधी जी चाहते थे कि अस्पृश्यता का विनाश किया जाए, यानी कि जो छुआछूत वाली बीमारी है ना, इसको भाई खत्म करो। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर 8.3 में है कि क्या पृथक निर्वाचिका की समस्या को खत्म किया जाना चाहिए, अपने उत्तर के लिए आ, मतलब पक्ष में इस आ, एक तर्क देना है आपको। तो ये कमेंट करके बताइए मुझे, ठीक है। ये आज का comment of the day, comment of the day कह रहा हूँ, क्वेश्चन ऑफ द डे कह सकते हैं आप। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, जिसका कमेंट बिल्कुल सही होगा उसको मैं हार्ट का सिंबल दूंगा ताकि पता चल जाए कि बच्चे ने राइट कमेंट किया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइए, देखता हूं आपकी तैयारी करनी कितनी है, और एक बच्चा भी कमेंट करके बता दिया तो मान जाऊंगा कि आपकी तैयारी है भाई, ठीक है। बाकी चलिए देखते हैं, आगे चलते हैं। यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में आएगा, ये स्रोत वाला, तो इस तरह से पूछेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्रोत को पढ़ना चाहते हैं, सोर्स को पढ़ना चाहते हैं यहाँ पर, तो आप पढ़ सकते हैं video को पॉज करके बच्चों, ठीक है। और नीचे चलूं तो आ, मैं बात करूं अगर क्वेश्चन आंसर्स की, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा 8.1 में, ये एक नंबर का क्वेश्चन है, इस तरह से आंसर आपको लिखना है एक नंबर के लिए। नीचे चले तो ये भी एक नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और आंसर इस तरह से लिखना है बच्चों आपको। उसके नीचे चले तो ये आपका दो नंबर का क्वेश्चन है, ये आपको कमेंट करना है सभी बच्चों को। अब हम लोग आ गए हैं बच्चों नौवें प्रश्न पे। नौवां प्रश्न भी स्रोत आधारित है कि स्रोत को पढ़ना है और आंसर लिखना है आपको। तो देखिए इसमें स्रोत जो है ना, ये आपका संविधान का निर्माण वाला जो चैप्टर है उससे लिया गया है कि राष्ट्रीय भाषा की क्या विशेषताएं होनी चाहिए, ठीक है। तो राष्ट्रीय भाषा की विशेषताओं के ऊपर ये स्रोत है, आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो video को पॉज करके पढ़ लीजिए। मैं डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलना चाहूंगा, ठीक है। तो नीचे चलूं अगर मैं इससे रिलेटेड, इस स्रोत से रिलेटेड जो क्वेश्चन है 9.1 में, एक मिनट, ओके, 9.1 में देखिए क्या क्वेश्चन पूछा है कि हमारे राष्ट्र की भाषा कैसी होनी चाहिए। तो राष्ट्र की भाषा न तो सांस्कृतिनिष्ठ, सांस्कृतिनिष्ठ होनी चाहिए, सांस्कृतिनिष्ठ hindi होनी चाहिए और न ही फारसीनिष्ठ उर्दू। यह दोनों का सुंदर मिश्रण होना चाहिए, hindi और उर्दू का मिश्रण होना चाहिए। ये स्रोत के आधार पे मैं आपको आंसर बता रहा हूं बच्चों। अगला क्वेश्चन है एक नंबर के लिए कि कौन सी विशेषताएं राष्ट्रीय भाषा को समृद्धि बनाती है या समृद्ध बनाती है। तो इस तरह से आंसर आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। आगे अगर मैं चलूं तो ये दो नंबर का क्वेश्चन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि खुद को hindi तथा उर्दू से बांध लेना देशभक्ति की भावना तथा समझदारी के विरुद्ध है, विवेचना करनी है आपको। तो ऐसा करने से मानवीय विचारों और भावनाओं के पूरे समुच्चय को अभिव्यक्ति नहीं मिल अभिव्यक्ति नहीं मिल पाती है और ऐसा करने से देश की एकता और अखंडता को चोट पहुंचती है। तो इस तरह से दो नंबर में आंसर आपको लिखना है। सेम क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में आएगा तो इस तरह से ये सोर्स आएगा आपका, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये रहा, video को पॉज करके पढ़ना चाहे तो पढ़ भी सकते हैं। क्वेश्चन आंसर्स जो पूछेगा वो कुछ इस तरह से पूछेगा, यहाँ पर आप 9.1 में देख सकते हैं। उसके बाद 9.2 video को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं पूरा। 9.3 यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस तरह से नौवां क्वेश्चन हमारा समाप्त होता है। अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन डी के अंदर, जिसको hindi में आप खंड घ भी बोलते हैं। मानचित्र आधारित प्रश्न यानी मैप के क्वेश्चन जो है इस सेक्शन के अंदर पूछे जाएंगे। दो नंबर का क्वेश्चन मैप वाला आएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो भारत का मैप है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है। यहाँ पर आप देखिए क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन यहाँ पर कि वह स्थान जहां गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया, ठीक है, तो वो था स्थान, वो लोकेशन था आपका Chauri Chaura. The place where Gandhi ji withdraw the non cooperation movement, Chauri Chaura नाम का जगह था। अब चौरी चौरा कहाँ पर है ये मैं मैप दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर बहुत सारे जगह दर्शाई गई हैं, तो उन सबको छोड़िए आप, जो मेन मेन मुद्दे वाली जगह है उनको लोकेट करना है आपको। तो देखिए यहाँ पर है आपका चौरी चौरा, यूपी के अंदर है। तो पहले का जो आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा चौरी चौरा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, इसी के अथवा में आपको एक क्वेश्चन दे दिया कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता तो नीचे वाला क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इसके अथवा में देखिए क्या क्वेश्चन पूछा है कि वह स्थान जहां गांधी जी ने मिल मजदूरों के बेहतर स्थिति के लिए आंदोलन किया, ठीक है, या मांग किया, तो वो अहमदाबाद है। सेम क्वेश्चन इंग्लिश में पूछेगा तो इस तरह से पूछेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं बेटर कंडीशन के लिए मजदूरों के लिए जहां मांग किया था गांधी जी ने, तो अहमदाबाद है। अब अहमदाबाद कहाँ लोकेट करना है आपको मैप के अंदर, तो ये आपके सामने भारत का नक्शा है, आप ये देख सकते हैं, और इसके अंदर अहमदाबाद आपको यहाँ देखने को मिलेगा गुजरात के अंदर। तो जो दूसरा है आपका, पहले का दूसरा, उसका हो जाएगा अहमदाबाद।
अब हम लोग आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आपका ए में हो गया, दसवें का ए हो गया। दसवें के बी में क्वेश्चन पूछा है कि भारत के दिए गए इस राजनीतिक मानचित्र पर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित एक स्थल ए अंकित किया गया है, इसे पहचानिए और इस स्थल का नाम उसके पास खींची गई रेखा के पास लिखना है आपको। तो वो बम्बई है बच्चों। सेम क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से पूछेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और बम्बई कहाँ पर लोकेट करना है आपको वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ये रहा बम्बई आपका, ठीक है। तो ये आपको बी में इस तरह से लोकेट करना था बच्चों, ठीक है। तो आई होप कि इतना आपको समझ में आ गया होगा मैप भी। तो बस बच्चों यही था हमारा ये वाला पेपर। तो पेपर नंबर जो हमारा 4 था history का, sample paper नंबर 4, ये भी समाप्त। आई होप कि आपको ये video पसंद आया होगा बच्चों।
होता है।
अगर आपको ये video पसंद आया है तो video को लाइक कीजिए बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा video को लाइक कीजिए, और जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे video को उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा और वीडियोस को बनाने के लिए। आप चैनल पर नए आ गए और हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, इस video को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल ही फ्री है। बगल में आपको बेल का आइकन देखने को मिलेगा, इसको क्या करना है आपको प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऑल पे क्लिक कर देंगे तो term 2 से रिलेटेड जो भी हम सैंपल पेपर्स की सीरीज चला रहे हैं उसके रिगार्डिंग जो भी हम video डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पर आ जाया करेगा, ताकि आपकी term 2 की तैयारी और भी अच्छी तरीके से हो सके। आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलता हूं आपसे अगली और एक्साइटिंग video में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।